UP vidhansabha का मानसून सत्र आज से तीन दिन के लिए शुरू होगा। खास बात यह है कि पहली बार सदन में virtual तरीके से कार्रवाई होगी। पैंसठ साल से अधिक उम्र के विधायकों को सत्र में virtual तरीके से जोड़ा जाएगा। सिर्फ पैंसठ साल से कम उम्र के विधायकों को ही सदन में मास्क और ग्लव्स के साथ प्रवेश दिया जाएगा। इस बार के vidhansabha सत्र की शुरुआत के पहले ही दिन UP सरकार के दो कैबिनेट मंत्री स्वर्गीय कमल रानी वरुण और साथ ही चेतन चौहान और आपको उनके साथ ही बता दें कि दो विधायक पारसनाथ यादव और वीरेंद्र सिंह सिरोही को श्रद्धांजलि दी जाएगी। ऐसा पहली बार होगा कि वर्तमान में पद पर रहने वाले दो मंत्रियों और दो विधायकों की मौत हो गई हो। आपको बता दें कि आज से vidhansabha सत्र UP में शुरू होने जा रहा है। तीन दिन का ये पूरा सत्र रहेगा। जिस तरह से coronavirus का कहर पूरे देश में देखने को मिल रहा है, उसी को देखते हुए और साथ ही नियमों का भी पालन करते हुए वहां पर इस तरह ये खास बात सामने आई है कि पैंसठ साल से अधिक उम्र के जो विधायक होंगे उन्हें virtual तरीके से वहां पर जोड़ा जाएगा और साथ ही जो पैंसठ साल से कम उम्र के विधायक होंगे वो ही वहां पर उपस्थित रह सकते हैं। बता दें कि आ, मास्क उन्होंने पहना जरूरी होगा और साथ ही ग्लव्स भी उन्हें लगाने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि आपको बता दें कि UP vidhansabha का मानसून सत्र आज से तीन दिन के लिए शुरू होगा। बता दें कि खास बात यह रहेगी कि पहली बार virtual तरीके से कार्रवाई वहां पर की जाएगी। पैंसठ साल से ज्यादा उम्र के जो विधायक हैं वो virtual तरीके से जुड़ेंगे, लेकिन जो पैंसठ साल से कम उम्र के लोग हैं, कम उम्र के विधायक हैं, वो मास्क और ग्लव्स लगाकर वहां पर आएंगे। आपको बता दें कि ये विधा ये जो vidhansabha सत्र है ये तीन दिन के लिए चलेगा। इस सत्र की शुरुआत के पहले दिन UP के कैबिनेट मंत्री मन, जो स्वर्गीय कमल रानी वरुण और साथ ही चेतन चौहान को वहां पर श्रद्धांजलि दी जाएगी। उनके साथ ही दो विधायक पारसनाथ यादव और वीरेंद्र सिंह सिरोही को भी श्रद्धांजलि दी जाएगी। आपको बता दें कि ये पहली बार हो रहा है कि जो वर्तमान में अपने पद पर रहने के दौरान ही दो मंत्रियों और दो विधायकों की मौत हो गई है, क्योंकि कोरोना का कहर इतना ज्यादा बढ़ता चला गया जिस कारण कैबिनेट मंत्री स्वर्गीय कमल रानी वरुण का निधन वहां पर हो गया था, उनके बाद चेतन चौहान का निधन हो गया। तो इसी को देखते हुए इस बार कोरोना के नियमों का भी साथ में पालन करते हुए रियायतें वहां पर बरती जाएंगी।